क्लास 6, 11-17 है कम्प्यूटर, कम्प्यूटर, इकाई में हमको पढ़ना है कम्प्यूटर की परिभासा और बुण, कम्प्यूटर का विकास, कम्प्यूटर के प्रकार पढ़ना है, हार्डवेर और साप्टवेर, यानि कम्प्यूटर के जो प्रकार है, हार्डवेर पढ़ना ह परसनल कंप्यूटर क्या होते हैं उनके कार भाग और कंप्यूटर के क्या उप्योग है यह पढ़ना है तो यह कंप्यूटर रिलेशन है और कंप्यूटर से हम सभी लोग जो है क्या है परचित हैं कोई भी एलेक्ट्राइश शामान हो जैसे कि आपका मुबाइल हो गया है ना या laptop हो गया या आपका pom top हो गया है ना तो ये सब क्या है ये computer के ही क्या है ये रूप है छोटे या बड़े रूप में जो है आपको computer के रूप में मिल जाएगा तो सबसे पहले बात करते हैं जो लिखा गया है कि आप television था रेडियो पर अपने पसंदीदा कारेकरम cartoon था समाचार को देखते और सुनते होंगे इसी प्रकार आप अथवा आप computer ने railway platform पर ticket आरच्छन करते हुए भी देखा होगा ये ticket खरीते हुए देखा होगा उसके सामने बैठा एक बेक्ती television के आकार की machine को बार बार देखता है और plastic के button को बार बार दबाता है यानि जो keyboard होता है keyboard सब लोग जानते हो ना जिसमें सारे button लगे होते हैं और आगे जो monitor होता है जिसको जिस पर screen लगी होती जिसको TV की भाती होता है उसी को कहते है monitor है ना तो ये आपको ध्यान देना है television के आकार का देखने वाला computer का भाग है television के आकार का जो दिखाई देने वाला भाग जो होता है वो computer होता है computer का एक भाग monitor है क्या है monitor है तथा वह जिस बटन जैसी सन्रसना पर उंगली चला रहा होता है वह कुंजी पटलेने keyboard है computer एक electronic उपकड़ है जिसका उप्योग सामान जाता है उनक स्थानों पर किया जता है जहां कारेट्य विद्धिक मातरा में किया जता है computer की परिकलबना वैं सरव् одна मत चार्स बैबेज ने की थी इसलिए इन्हें आधनी कम्प्यूटर का जनक माना जाता है तो आधनी कम्प्यूटर का जनक चार्स बैबेज को माना जाता है ख्लास में याद भी करवाया गया है ना कि कम्प्यूटर का विश्कार किसने किया या खोच किसने की है ना किसने बनाया तो वो चार्ल्स बैबेज चार्ल्स बैबेज के बारे में थोड़ा सा बताया गया है देखो कि चार्ल्स बैबेज सर चार्ल्स बैबेज का चित्र बना हुआ है ये हैं सर चार्ल्स बैबेज सर चार्ल्स बैवेद ने अठाउस ते तेसी में स्वचलित कल्कुलेटर कल्कुलेटर जिससे मतलब जो है जोड घटाना गुड़ा भाग किया जाता है मोबाइल में होता है और कल्कुलेटर लग से आते भी है अर्थात कंप्यूटर की परिकलपना की थी कंप्यूटर बनाया मानूव की मिमोरी होती हो प्राकृति होती है इसल Anyways लेकिन आर्टीपीचल की बात तरफिय मानूँ में अपने हाथ से बनायए वह म्मोरी चुब कहते हैं ठीक तो इस प्रकार से उसको प्रोग्राम मलब की स्वासे बनाया गया कि जो उसमें आकड़ें आप दे रहे हों उसे के अनुशार जो है आपको क्या कर देगा आकड़ें प्रस्तूत कर देगा आपके अनुशार चाल्स बैबेच अपने चालिस वर्सों के अथक परिसरा में सरकारी मदद के बावजूद इस यंद्र को ना बना सके क्योंकि तब इनके अधिक इतने अधिक परिस्कृत यंद्र को बनाने के लिए तकनी की छमता बिक्सित नहीं हो पाई थी ना ही बिजली की सुविधावलत थी फिर क्या हुआ पिर कंप्यूटर की परिभासायों गुण तो कंप्यूटर की परिभासायों गुण देखते हैं कॉंप्यूटर सब्द की विद्पत्य जो है कंप्यूट सब्द से हुई है जिसका अर्थ है गड़ना करना क्या है गड़ना करना अर्थात ये कंप्यूटर को आम तोर पर एक गड़न युक्ति यनि कैलकुलेटिंग डिवाइस माना जाता है जो अंक गड़िती और तारकिक operation को तेजी से कर सकती है है ना क्या माना जाता है एक गड़ना calculating device माना जाता है ना जो क्यों कुछ चीजों कुछ हाकड़ों को calculate करके जो है आपको दे दे है ना लेकिन अधिक समय अधिक समय सही तोर पर कहा जाए तो computer का उपयोग जो है सिर्फ गड़ना तक्सीमत नहीं है आज इसका उपयोग music, graphics, internet आधि कई छेत्रों में भी हो रहा है अता हम कह सकते हैं कि यह एक electronic युक्ति है जो निर्देशों के एक set program जिसे program कहा जाता है कि अनुसार विभिन्द प्रकार के कारे करता है उसके बाद यह परिड़ाम नि result का परदर्शन या प्रिंट करता है न कोई भी आकड़े निर्देश हम जो देते हैं मालो हम कहें कि जोड़ना दस प्लस दस जोड़ना है तो आपको 20 है ना 20 लिख के display पर यह नि monitor पर दिखाई देता है तो प्रिंट कर देता है उसको हम चाहे अपनी किसी फोटोकापी पर निकाल ले और चाहें ऐसे देख लें ना तो यह क्या है एक प्रड़ाम प्रदसित कर देता है यह डाटा को access यानि स्विकार करना और store करना मिंस भंडार करना और उन्हें manipulate यानि हेर पेर करना भी कर सकता है कंप्यूटर में क्या होता है यानि डाटा को जो भी चीजे हम calculate कर रहे हैं या चीजे उसमें डाल रहे हैं तो उसको क्या करता है तो विकार करता है या अपने अंदर भरे रहता है मेमोरी में इस्टोर कर लेता है manipulate या फेर फेर कर सकता है इधर से उधर कर सकता है अगला है computer का विकास यह थोड़ा विकास के बारे में बताया गया है कि computer की सुरुवात कब से हुई है ना यह सब पहले गड़ना के लिए प्रयोग में लाई जाने वाली जुक्तियों में यांत्रिक यानि मेकेनिकल जाता है तो दिहान रखना पहला computer का नाम क्या है अबेकस अबेकस computer का पहला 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 डिवाइस है ना सबसे पहले कौन सा computer बना था तो नाम दिख देना अबेकस है पहला computer और इसके बाद पास्कल फिर लॉरेंस फिर जैकब और एंटो शौबेरी आदी के कई डिवाइसें बनाई किन्तु किसी भी डिवाइस में memory नहीं थी ठीक सत्रही सताबदी में चार्स बैबेज ने analytical और difference मसीन का विसकार किया था उसमें memory को डाला यानि कब 17 ही सतावदी में चार्स बैबेज ने कम्प्यूटर जो बनाया उसमें मिमोरी इन्होंने लगाई यानि जो मिमोरी चिप जिसको कहते हो वो लगाई इन्होंने और उसमें जो है उक्त मसीन यानि ये सब जो मसीने हैं मसीनों के अभिसकार से ही आधनी कम्प्यूटर योग की शुरुवात हुई बाद में आज के सभी कम्प्यूटर में मिमोरी सबसे बड़ी विशेशता है इसके बाद जो है थोड़ा सा जनरेशन के बारें पढ़ेंगे यानि जो जनरेशन होती है जनरेशन कहें तात पर क्या है कि पहले पर्थम बार में जो है आपका 1945-1955 ये तिथी है इसके बीच में जो भी अविश्कार हुए हैं उसको पर्थम सिर्णी में रखा गया पर्थम जनरेशन में रखा गया तो निरवात निरवात नली परियुक्त तकनीकी का उपयोग क्या था वेक्यूम ट्यूब लगाया जाते थे क्या लगाया थे यूवेक्यूम ट्यूब लगाया जाते थे और दोतिय सिर्णी की बात करें तो ये 1955 से लेकर 1964-1964 तक तो पच्शिपन से चौन साथ सिवी के बीच में दोतिय जनरेशन आई जिसको है। उपयोग किया घया उसमें ट्रांजिस्टर लगायई गए उट्याग का य पच्पन का निस्ए शौन साथ से लेकर 1975 थीक कि 1974 प्रीटोफ से 1975 इसमें एंडी ग्रेटेड सर्कुट यानि आई सी जिसको चिप कहते हैं न हो चिप इंडी ग्रेटेड सर्कुट तुर्थिय से में आई है चिप का प्रियों कप किया गया तो तुर्थिय सिर्णी में इसको ध्यान रखने से लेकर 1989 इसमें प्रोसेसर आने लगा क्या लगा प्रोसेसर ठीक जिसे सीप्यू कहा जाता है तो प्रोसेसर आने लगा और पंचम आई 1989 से लगा तो अब जो आधनिक वरी चल लही है वो क्या है पंचम 5G टेक्नोलोजी है अधनिक इंटीग्रेटेड सरकिट यानि दुबारा से लगने लगी लेकिन आधनिक वरी लगी तो यह आपको ध्यान देना है पांच परफाम है कर लेना है जनरेशंस को कितने जनरेशंस में जो है फिर है इधर पढ़ते हैं कि आधनी कंप्यूटर की जो यूग की सुरुवात हुई किसके बाद हुई जब चार्स बैबेज ने मिलकर एक मसीन बनाई यह कंप्यूटर बना जिसमें इन्होंने मिमोरी का यूज किया तब से चार्स बैबेज को कंप्यूटर का जनक कहा जाता है तो चार्स बैबेज को computer का जनक कहाता है एनीक परफम electronic computer है यहीँ से electronic computer का यूग जो है सुरू हो गया electronic computer को पांस civilization में माता गया cat electronic computer को इस प्रकार से हैं यह हमने पढ़ लिया इसके बाद कुंप्प्यूटर के प्रकार computer के कितने प्रकार हैं यह देखना कंप्यूटर के कंप्यूटर को उनके आकार और कार की छंता के अधार पर निम्नवत विवाजित जो है किया गजा सकता है जो निम्निकित है पहला देखो किस के अधार पर कार के अधार पर ठीक और आकार के अधार पर दो चीजों के अधार पर बाटा गया है कार के अधार पर और आकार के अधार एपलिकेशन के अधार पर कम्प्यूटर एपलिकेशन के अधार पर कम्प्यूटर तीन प्रकार के होते हैं कि पहला कंप्यूर को यह बहुतर कि आधार पर कारे करते हैं अंजिनिर के एन लाक १या चाह्तर में कि यहाय जाता हैय। जो संख्याओं में भासा इसकी होती है जिसको माझने हैं आगे जो है इस पर डिस्कस करेंगे और अगला प्रकार है hybrid hybrid computer कौन कौन से होते हैं तो यह computer analog और digital computer दोनों का combination होता है ना तो hybrid का मतलब ही होता है कि जब दो चीजे दो या दो से अधिक चीजे जब मिली हों आपस में मिसरित हों तो hybrid बन जाता है तो hybrid जो computer होंगे वो analog और digital दोनों से मिलकर बने होंगे ठीक है अगला है आकारियूम कारी के अधार पर तो आकार कारी के अधार पर computer को निम्नुवत वि यह कंप्यूटर यह कंप्यूटर आकार में छोटे होते हैं यह कम गति से कारी करते हैं और इन्हें परसनल कंप्यूटर कहते हैं इस computer में एक्रो प्रोफिसर का प्रियूग के रहता है इसमें CPU एक monitor keyboard और mouse यह चार चीज़ होती है यह बनी हुए है यह आपका जो डिस्पले आपकी दिखाई दे रही इसको क्या कहते है monitor कहते हैं और यह आपका जो रखा हुआ keyboard जिसमें जो है की लगी होती है बटन लगे हुए होत दूसरा जिसके द्वारा हम cursor को चलाते हैं ना cursor चलाते हैं जैसे कि यह cursor तीर का निसान वही cursor है उसको चलाते हैं तो वह क्या है mouse चूहा के भात होता हुए है इसलिए उसको mouse कहते हैं और यह वाला भाग देख रहे हो यह है CPU क्या है CPU है यानि जिसको कहते है Central Processing Unit यानि कोई सिक्वी जो गड़ना करता है गड़ना करने का कारी क्या हर यह है CPU को दिमाग कहते हैं computer का किसके बाद है मीनी computer मीनी computer क्या है मीनी computer यह micro computer का बड़ा था अधिक ठहमता का होता है और माइक्रो प्यूटर की तुलना में अधिकतेजी से कार्य करता है माइक्रो कम्प्यूटर से बड़ा और कारे करने में अधिक अच्छा होता है इनकी संगणक छमता भी अधिक होती है मेन फ्रेम कंप्यूटर तीसरा प्रकार क्या है मेन फ्रेम कंप्यूटर ये कंप्यूटर आकार में माइक्रोयों मिनी कंप्यूटर से बड़े होते हैं और ये अत उच्च शंग रहा छमता वाले बहुत बड़े कंप्यूटर होते हैं इनका प्रयोग बैंकों बड़ी कंपनिय सरकारी भागों में किया जाता है तो में फ्रेम कंप्यूटर का जो प्रियोग है वो कहां किया जाता है बड़ी-बड़ी कंपणियों कहता है बैंकों में कहता है तो वो में फ्रेम कंप्यूटर हो गए ठीक और है सुपर कंप्यूटर तो सुपर कंप्यूटर की बात में यह कं सादिक संगरहक च्छमता वाले होते हैं सूपर कंप्यूटर में अने इक CPU होते हैं जिसके कारण ये डीय कंप्यूटर giंत न्य कंप्यूटर और ब्हारत का पहला सुपर कंप्यूटर कौंसा है परम एक हजार भारत का पहला सुपर कंप्यूटर है तो इसले बहुत जल्दी कारे करता है इसके उन्हेंने दीन हैं हाड्वेरवेर और साफ्ट वेर हाड्वेर और सांफेर यह क्या है हार्डवेर और यह इसके अबारें देखे कंफ्यूटर को मोखhouगए अभागों हालद को जैसे हारड्वेर कुछे के वह सभी पार्ट जिन्हें हम हाथों से च्छू सकते वह देख सकते हैं। उन्हें हाड़वेर कहते हैं। यह कंप्यूटर के यांतरिक वेद्दुत वह एलेक्ट्रानिक भाग हो सकते हैं। मानीटर है cpu है speaker है की keyboard है आधि को hardware कहते हैं computer में निमिखित hardware का प्रयोग करते हैं पहला है input device input device में जैसे आपका mouse हो गया है न और light pen हो गया तो ये सब चीजें होती है input device जिसके दौरा हम किसी निर्देस को computer के अंदर भेजती है है तो वह क्या हुआ इन पुट डिवाइस आउट पुट डिवाइस जो बाहर दिखाता है हमको कोई चीज ठीक जैसे कि प्रिंटर आपका हो गया आउट पुट डिवाइस ने प्रिंट कोई भी निकाल लो बाहर हार्ड का पीके रूप में और डिस्पले है ना इसकी जो स्क् प्यू जो रखा हुआ होता है कंप्यूटर का तो यह हैं हार्डवेर क्या है हार्डवेर इसके बाद देखो इन्पूट डिवाइस इन्पूट डिवाइस क्या होते हैं यह देखो इन्पूट डिवाइस के बारे में बताएगा है कंप्यूटर में जिन डिवाइस द्वारा निर्देश हम डाटा को अपलब्द कराया जाता है इन्हें इन्पूट डिवाइस कहते हैं कंप्यूटर में अनेक प्रकार के इन्पूट डिवाइस परयोग के जाते हैं जैसे कीबोर्ड माउस स्कैनर टच स्क्रीन वेब कैमरा लाइट पर ना दे कहने तात पर यह है कि जिन यंत्रों के द्वारा जिन मसीनों के द्वारा हम कोई भी निर्देश कंप्यूटर के अंदर भेजते हैं तो वह जो है इन्पूट डिवाइस होता है जैसे कि माउस है तो माउस से करसा जलाते हैं और कीबोर्ड से हम अच्छर लिखते हैं तभी तो वह हम जब लिखेंगे यह होगा इन्पूट डिवाइस गलाच लेंगे कि आउटपूट डिवाइस क्या होती है आउटपूट डिवाइस की बात करें तो कंप्यूटर में वह डिवाईस जिनके माध्यम से कंप्यूटर सिस्टम से सूचना या result को यहाड़ कापी के रुप में प्रेंट या अंदर भेजते हैं तो समझ जाता है कंप्यूटर क्या दो रहे वाप इसके बात प्रप्रोसेसिंग यूनिट को कहते हैं यह जिसको कहते हैं से Central Processing Unit Computer का मस्तिस्क होता है क्या लिखा है मस्तिस्क लिखा है दिमाग होता है जिस प्रकार मनुष्य प्राप ताकड़ों का अपने मस्तिस्क में प्रोसेस करता है उसी प्रकार CPU L ignoring guidance क्या टाटा को प्रोसेसिंग करके उसका निश्कर्स आउट पूट डिवाइस पर देता हाड़्य के प्रकार इस्प्रकार से है तो हाड़्यवयर के प्रकार कीबोड मावश मानीटर और इस्पीकर यह चार क्या है hardware है अगला है keyword keyword के वारे में देखो एक input device है और इसके द्वारा program data को computer में enter किया जाता है ठीक यानि लिखा जाता है इसके द्वारा computer का keyboard typewriter की keyboard के लगभग मिलता जुलता है और जिससे सामानता 104 यह से ज्यादा बटन होते हैं 104 की होती है इसमें और फिर है mouse यह भी क्या है input device है क्या है input device तो mouse में क्या करेंगे एक pointing device है क्या है pointing device है जिसके द्वारा आप बिना किसी बिना keyboard का परियोग की computer का नियंतर कर सकते हैं इसे एक हाथ से पकड़ पकड़ा जाता है और एक फ्लैट सता पर चला जाता है mouse का परियोग इसके इसके चेज डायग्राम्स आदे ड्रॉ करने में थद निर्देश देने के लिए क्या रता है mouse दो प्रकार का होता है mechanical और optical mouse इसमें दो बटन होते हैं left and right और तीसरा बटन scroll बटन भी किसी- किसी mouse में होता है जब mouse को संतर सताह पर इधर खरते हैं तो それ grey यह हिलता है जब माउस को हम किसी चिकनी सताबर क्या करते हैं अब आ देखो speaker speaker जो है computer से गाना सुनने था picture देखने पर आवाज आती है वह speaker के माध्यम से ही हम तक पहुचती है जो भी आवाज computer से आती है वो speaker के द्वारा सुन पाते हैं इसके बाद है monitor का परियोग किया जता है इसकी तेलीउजन को सदाहां तरह अब टी अधी ये दो प्रकार के मनिटर होते हैं साफ्त्वेयर अब आजाओ साफ्त्वेयर पढ़ते हैं इसने दर ये मानिटर आपका हुआ या माॉस हुआ हुआ या कीबोर्ड हुआ या सीप्यु हुआ इसाब क्या है ये हार्ड्वेर हैं क्या है hardware है और उनके अलग-अलग भागत किये गए जहे इनपुट डिवाइस हो गया आउट पूट डिवाइस हो गया है ना प्रोसेसिंग उनिट हो गई यह अलग-अलग प्रकार क्यों गई अब पढ़ना है software software क्या होता है बिभिन प्रोग्रामों के समोह को साप्ट्वेर करते हैं निर्देशों का एक सेट जो एक विसेश कारे करता है प्रोग्राम या साप्ट्वेर प्रोग्राम कहलाता है प्रोग्राम के निर्देश कंप्यूटर को इंपुट कारे करने डाटा को प्रोसुष करने रिजल्ट को आउटपुट करने के लिए करता है विचार करने के बाद ऊसका उत्तर देता ठीक उसी प्रकार कंप्यूटर भी कारे के लिए उस डेटा को की बोर्ड माओस स्काइनर आधिके वाधिम से लेता है तश-परस्शा सीप्यू उनका प्रोसेस यहनी किर्यानवैन करता है प्रोसेस करने के बाद उनका उत्तर मानीटर पर जो है दे देता है तो ये होगा साफ टोयल की बात अगला कुश्चन है परस्टनल कंप्यूटर के भागयों कारे परस्टनल कंप्यूटर के भागयों कारे तो personal computer को तीन भागों में माटा जाता है desktop computer, laptop और laptop यह तीन प्रकार के क्या है यह personal computer है personal का मतलब बेक्तिकात रोप से जो रखे जाते हों है जिसे हमको कोई कारी करना है अपने personal कारी के लिए हमने एक laptop पे लिया तो personal computer desktop हो गया तो desktop में आपको ध्यान रखना है इसमें चार चीजे होना बहुत जोड़ी होता है तब जाकि यह computer का निर्माण होता है monitor आपका हो जाएगा mouse हो जाएगा, keyboard हो जाएगा और आपका processing CPU हो जाएगा यह चार चीजे desktop में होती है तो पहला प्रकार जो बताया गया है वो है आपका desktop क्या है, desktop computer personal computer के प्रकार है, भाग है personal computer का सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जाने वाला desktop computer है यह रहे एक ऐसा computer है जिसे किसी मेंच पर रखकर प्रयोग कियाता है इसलिए शे時 desktop या desktop PC के नाम से जाना जाता है PC का मतलब personal computer ठीक और desktop मतलब desk पर रख रख कर जो है कारे किया जाता है लेपटाप computer लेपटाप को सब लोग जानते हैं लेपटाप क्या होता है सबके लगभग जो भी काम करने वाले हैं तो laptop जो है अपना पर रखते हैं तो laptop computer जो है क्या होता है laptop computer वह होते हैं जिनको वेगती अपनी गोद में रख कर कारे करता है यानि हम पास में दख लेंगे डेक्ष्टाप पर फिरा सकते हैं ना यानि पोर्टेबल होता है एक अस्थान से दूसरे अस्थान तक ले जाने में आसानी होती है यह साइज में बहुत छोटे होते हैं और इन कंप्यूटर को वेगती एक अस्थान से दूसरे अस्थान तक आफाने से ले जा सकते हैं इनमें पावर के लिए बैटरी और एसी विद्दूद दोनों का परियोग किया जाता है एसी का मतलब है डायरेक्ट करेंट है ना मलब चार्जर से जोड सकते हैं और बैटर से भी च देखो लिखा है यह टैबलेट यह कंप्यूटर लैप्टाप कंप्यूटर से छोटे होते हैं इनको हथेली पर रखका चला जाता है तथा विक्ति अपनी जेव में रख सकता है आजकल मोबाइल में भी यह शुविधा उपलग्द होने लगी है पाउम टॉप कंप्यूटर के समान बटनों वाली कीबोर्ड होता है बटनों वाला कीबोर्ड होता है और एक छोटी स्क्रीन होती ही जह बैट्री से चला जाता है तो वह कंप पॉम्ट अपर इसके बादप पर सनल कंप्यूटर के मुख्यकारे क्या है पहला कारे दियागा है कि निमनलख्हित इनका प् काम करना है अपना और बनाने के लिए उसका कारी करता है और बच्चे गेम खेलने में इसका प्रियोग करते हैं सांख की गड़ना का कारे अ और software निर्मार करने में पर्सनल computer का प्रियुग करता है और चेल सथा production ने प्रमुकारिष्ट के होते हैं अगला मुख्य भाग की बात करेंगे तो memory है क्या है memory ओपर तो कितने में मुरी है न तो मिमोरी स 17डा को स्थाल सभाई या आज फाल रोब से संग्रहित करती है संग्रहित करने का ममझे कर programs करते हैं ऐह मुख्य दो प्रकार की होती है रेंडम में रेंडम एकसेस मूरी जिसको RAM कहते हो RAM है ना RAM किसी भी डेटा अथवा सूचना को संचित करने के लिए RAM का उपयोग करते हैं इसमें डेटा अथवा सूचना को आशकता नमसार पढ़ावें परवर्थित किया जा सकता है यह सूचना RAM में तब तक रहती है जब तक आप पावर सप्लाई रहती है और पावर सप्लाई बंद होने के बाद सारी की सारी सूचना बुलब्त हो जाती है तो यह है आपका क्या है random access memory रैम जिसको कहते हैं और इसके बाद है रोम read only memory रोम को कहते है read only memory यह अस्थाई जो है memory होती है क्या होती है स्थाई memory जब power supply switch up हो जाती है तब भी memory में संग्राह किये data बिलुप नहीं होते हैं यह होगा रीड only memory अब की रोम हो गई computer का का उपयोग कंप्यूटर का उपयोग क्या है कंप्यूटर का उपयोग आप सिर्फ गढ़ना तक सिमित नहीं है आज इसका उपयोग म्यूजिक ग्राफिक्स इंटरनेट आदी कई अन्य छेत्रों में भी हो रहा है कंप्यूटर के उपयोग मुख्रोप से तीन भागों में भा कि कब्प्पीटर के अन्निकतारे। काुण कोंग से कफोटואתी करना फोटोग्राफी फोटो निकालना बैंकanga रेलबास ह्वा यद्डा कार खाने बड़े बड़े हुद्धो आदोल में कंप्प्प्प्प् केवल मसीनी भासा ही समझ सकता है और इस भासा में केवल दो ही अंक होते हैं अर्थात जीरो और एक का प्रयोग किया जाता है इसे बायनरी प्रणाली कहते हैं और इस प्रणाली में सारे अंकों अच्छनों चिन्हों को जीरो यूं एक के द्वारा अंकित किया जाता है बायनर बाइनरी भासा में चीजों को क्या करता है वह इंपुट करता है तो कोई भी कोई भी आकड़ा हो किसी रूप में जाएगा जीरो में जाएगा और एक में यही दो अक्षर होते हैं जिसके रूप में जो है कंपुटर एकसेप्ट करता है और इसी को बाइनरी संख्या कहते हैं तो एक बाइनरी संख्या प्रते एक अंग के लिए एक बिट जो होता है देखो चार बिट जो है एक नीवल के बराबर होता है यह जो मुख्यमुक्य पॉइंट है देखना चार आठ बिट यह एक बाइट क के बराबर होता है एक के बी के बराबर होता है तो के बी और जी बी और एम बी ये लोग तो समझते हो ना तो एक हजार एक हजार चोबिस बाइट बराबर एक केबी होता है किलो बाइट और एक हजार चोबिस किलो बाइट केबी बराबर एक मेगाबाइट यह एमबी होता है और एक हजार चोबिस मेगाबाइट यह एमबी बराबर एक गीगाबाइट गीगाबाइट जीबी होता है और एक हजार क्या है इस लेशन में यह देखो कंप्यूटर का उपयोग सिर्फ गड़ना तक सीमित नहीं है आज इसका उपयोग में उजी ग्राफिक्स इंटरनेट आद कई छेत्रों में भी हो रहा है सतर्फ अबदी में चार्ज वैवेज ने एनलिटिकल और डिफेंस मसीन का विसकार किया था उसमें मेमोरी का डाली और उक्त मसीन के विसकार से ही आधनि मसीन की सुरूआत हुई थी इसी कार्ट 45 तो क्या को कंप्यूटर का जनक कहा जाता है एनी क प्रतम electronic computer था central processing unit कंप्यूटर के computer का मस्दिश्ख होता है जो input किये गए data को processing करके उसका निस्टर्स output device पर देता है mouse एक pointing device है जिसके दारा आप किसी keyboard का प्रयոग और जो है कि ये computer का निरंतर कर सकते हैं इसका प्रयोग sketches, diagram, draw करने तथा निर्देश देने के लिए किया जाता है memory किसी भी data को इस्थाई या आस्थाई रोप से संचित, संग्रहित कर सकती है ये मुख्यता दो प्रकार की होती है RAM, random access memory और ROM, read only memory तो ध्यान रखना है कि दो प्रकार की memory होती है, पहले होती है RAM, random access memory और दूसरी memory होती है, रोम, read only memory ठीक, तो ये रही class और बाकी जो इसके question answer बसे हैं तो वो हम कल करवा देंगे और फिर उसके बाद जो है, आपका कच्छा छे की जो भी ज्यान है वो पूरी हो जाएगी, इसका मुदलब है, कि बाकी जो है, खरते रहेंगे और कल फिर मिलते हैं अगली class में, तब तरक के लिए धन्यवास जर तरक के लिता है जो, जरखे के लिए्याँ अव मिले जो हैं प्तहल baru जो है जो है जो हैं ऊछocyret देंगत है उसका म्दल्म् झाष्याँ मुखट वो जो फिर लिए्याँ जो भी को झाल झाल